सभी को नमस्कार। आज हम जनसंचार माध्यम इस पाठ पर चर्चा करेंगे। इसमें कुछ प्रश्नों की हम आज चर्चा कर रहे हैं। इसमें एक प्रश्न आ जाता है कि संचार किसे कहते हैं। संचार के मूल में चर धातु है। चर का अर्थ होता है विचरण करना या एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना। यह पहुंचना मनुष्य का भी हो सकता है, अन्य प्राणियों का भी हो सकता है, ध्वनि का, चित्र का और प्रकाश का। परंतु हम जिस संचार की बात कर रहे हैं उसका अर्थ है मानव के संदेशों का पहुंचना। पहुंचना का तात्पर्य है संदेश भेजना और प्राप्त करना। इसके लिए दो लक्षण होने चाहिए, दो या दो से अधिक व्यक्ति और उनके बीच किसी संदेश का संप्रेषण या ग्रहण। इसलिए संचार शास्त्री बिल्वर श्रम ने कहा कि संचार अनुभवों की साझेदारी है। यानी जब हम अपने अनुभवों को साझा करते हैं तो वह संचार कहा जाता है। अब बात ये आती है कि संचार कैसे होता है, तो संचार मुंह से बोलकर भी हो सकता है, लिखकर भी हो सकता है और दृश्य श्रव्य माध्यमों के सहारे से भी हो सकता है। इसलिए संचार की परिभाषा इस प्रकार की जा सकती है: सूचनाओं, विचारों और भावनाओं को लिखित, मौखिक या दृश्य श्रव्य माध्यमों के जरिए सफलतापूर्वक एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना ही संचार है। दूसरे प्रकार का जो इसमें प्रश्न आ जाता है कि संचार माध्यम से आप क्या समझते हैं। संचार स्वयं में एक प्रक्रिया है, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने की प्रक्रिया। यह प्रक्रिया प्रायः किसी प्राकृतिक माध्यम के सहारे से गति करती है। जैसे जब हम बोलते हैं तो ध्वनि तरंगों और वायु तरंगों के सहारे में हमारी बात पहुंचती है। इसी प्रकार प्रकाश की तरंगें, हमारा स्पर्श संवेदन, इशारे आदि भी संचार के माध्यम बनते हैं। परंतु हम इन मूल कारकों को संचार माध्यम नहीं कहते। संचार माध्यम से आशय है वे उपकरण या साधन जो हमारे संदेश को पहुंचाते हैं, जैसे समाचार पत्र, फिल्म, टेलीफोन, रेडियो, दूरदर्शन, इंटरनेट आदि। एक और प्रश्न आ जाता है कि संचार के मूल तत्व कौन से हैं। संचार के मूल तत्वों में सबसे पहला है संदेश देने के बारे में सोचना, दूसरा है उसे भाषाबद्ध करना, तीसरा है भाषा का ग्रहण करना और चौथा है संदेश को समझना तथा प्रतिक्रिया करना। इसमें हमने चार तत्व जो हैं वो इसमें देखे। इन्हें हम शुद्ध Hindi की बात करें तो इसमें पहला हम कहते हैं संचारक, दूसरे को हम कहते हैं संदेश का कूटीकरण, तीसरे को हम कहते हैं संदेश का कूटवाचन और चौथे को कहते हैं संचार का प्राप्तकर्ता, संदेश का प्राप्तकर्ता।
एक और इसी तरह से इसमें प्रश्न आ जाता है जनसंचार के माध्यमों में कि संचारक की भूमिका पर प्रकाश डालिए। किसी संदेश को भेजने वाला संचारक या स्रोत कहा जाता है। उसका पहला गुण होता है संदेश की स्पष्टता। दूसरा गुण होता है संदेश को प्राप्तकर्ता के अनुकूल कूटीकृत करने की क्षमता। अब यहाँ पर कूटीकरण एक शब्द आ रहा है एनकोडिंग। एनकोडिंग का क्या तात्पर्य होता है? संदेश भेजने के लिए शब्दों, चित्रों और संकेतों का उपयोग किया जाता है। आप सभी को पता है, भाषा भी एक प्रकार का कूट चिन्ह या कोड है। अतः प्राप्तकर्ता को समझाने योग्य कूटों में संदेश को बांधना कूटीकरण या एनकोडिंग कहलाता है। सफल कूटीकरण उसे कहेंगे जिसमें संप्रेषण बिल्कुल स्पष्ट हो, संचारक जो कहना चाहता है प्राप्तकर्ता संदेश को उसी रूप में ग्रहण करे। डिकोडीकरण से आप क्या समझते हैं? डिकोडिंग से हम समझते हैं कि कूटीकरण की उल्टी प्रक्रिया कूटवाचन कहलाती है। इसके माध्यम से संदेश का प्राप्तकर्ता कूट चिन्हों में बंधे संदेश समझता है। इसके लिए आवश्यक है कि प्राप्तकर्ता भी कोड का वही अर्थ समझता हो जो संचारक समझता है। यानी जो संदेश देने वाला है और संदेश प्राप्तकर्ता जो है, दोनों उसका वही अर्थ समझे जो वास्तव में उसका अर्थ है। संदेश प्रक्रिया का फीडबैक किसे कहते हैं? फीडबैक कूटीकृत संदेश के पहुंचने पर प्राप्तकर्ता अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करता है। यह आवश्यक है, इसी से पता चलता है कि संचारक का संदेश प्राप्तकर्ता तक पहुंच गया है और ठीक-ठाक पहुंच गया है। इसी के अंतर्गत शोर से क्या आशय है, यह प्रश्न भी पूछ लिया जाता है। संचार प्रक्रिया में किसी भी प्रकार की बाधा आ जाए तो उसे नॉइज कहते हैं, शोर कहते हैं। यह बाधा संचारक की मानसिक अस्पष्टता या अनिच्छा को लेकर भी हो सकती है, ठीक कूटीकृत न होने के कारण भी हो सकती है, गलत कूटवाचन के कारण भी हो सकती है और प्राप्तकर्ता की अक्षमता, तकनीकी खराबी या आसपास के शोर के कारण भी हो सकती है। आज हम जनसंचार के माध्यम के इसी प्रकार के इतने ही क्वेश्चंस करेंगे। हम अपने किसी और वीडियो में इसके अन्य प्रश्नों की चर्चा भी करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।